नमस्कार दोस्तों, मैं रोशनी गुप्ता आपका स्वागत करती हूँ हमारे चैनल Hello Healthy Hindustan में। दोस्तों, आज मैं आपके सामने फिर से एक नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ, लेकिन उससे पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को जल्द से सब्सक्राइब कर घंटे का बटन जरूर दबाएं और हाँ, साथ ही वीडियो को अपने फैमिली या फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर बनता है। तो चलिए शुरू करते हैं।
अपनी स्किन को गोरा करने के लिए लोग लाखों जतन करते हैं। ऐसे में स्किन को गोरा करना सबके बस की बात नहीं होती है, लेकिन आज हम आपको बताने जा रहे हैं आपकी स्किन को गोरा करने के लिए कुछ घरेलू उपाय। जी हाँ, आज हम आपको कुछ ऐसे घरेलू उपाय बताने जा रहे हैं जिन्हें अपनाकर आप गोरा हो सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि आखिर ये उपाय क्या हैं। अगर आप गोरा रंग पाना चाहते हैं तो हल्दी और दूध को मिक्स करें और उस पेस्ट को चेहरे पर लगाएं। ध्यान रहे कुछ देर यूं ही रहने दें और फिर ठंडे पानी से धो लें। आप इस काम को हर हफ्ते दो या तीन बार कर सकते हैं। दूसरा उपाय, आप अपनी स्किन को गोरा करना चाहते हैं तो आलू का इस्तेमाल करें। इसके लिए आलू के दो टुकड़े करें और उनसे चेहरे की मालिश करें। अब करीब पंद्रह मिनट तक आलू को चेहरे पर रगड़ने के बाद कुछ देर यूं ही रहने दें और फिर ठंडे पानी से अपने चेहरे को धो लें। हर दिन ऐसा करने से आप गोरा जरूर हो जाएंगे। अब मैं आपको बताऊंगी तीसरा उपाय। अगर आप गोरा होना चाहते हैं तो मसूर की दाल आपके लिए बेहद ही कारगर उपाय होगा। इसके लिए मसूर की दाल लें और उसे पीस कर उसमें अंडे की जर्दी मिला लें और थोड़ा सा शहद और दही भी मिला लें। इसके बाद इसका एक मास्क बनाकर चेहरे पर अच्छी तरह से लगाएं और सूखने दें। जब यह हल्का हल्का सूखने लगे तो धीरे धीरे हाथों से मसाज करें और फिर गुनगुने पानी से अपने चेहरे को धो लें। ऐसा आप हफ्ते में कम से कम तीन चार बार करें, जिससे आपकी स्किन गोरी हो जाएगी। अब मैं बताऊंगी चौथा उपाय। अपनी स्किन को गोरा करने के लिए नींबू और टमाटर का इस्तेमाल ज़रूर करें। जी हाँ, दरअसल इनमें विटामिन सी होता है और यही एलिमेंट रंग को साफ करता है। इसके लिए एक टमाटर और एक नींबू के जूस को साथ मिलाकर चेहरे पर लगाएं और फिर सूखने दें। उसके बाद आप हल्के गुनगुने पानी से अपने चेहरे को धो लें, इससे आपको ज़रूर लाभ होगा। अब मैं आपको बताऊंगी सबसे आखिरी यानी पांचवा उपाय।
अपने चेहरे का रंग निखारने के लिए हर दिन थोड़ी देर के लिए भाप लें और फिर साफ तौलिए से हल्का हल्का चेहरे को दबाएं। इससे कील मुहासे खत्म होंगे और चेहरे की सारी गंदगी गहराई से साफ हो जाएगी। तो दोस्तों, ये थे आपके लिए बेहतरीन उपाय। मैं एक बात कहना चाहूँगी दोस्तों कि ये सारे उपाय आप ना करें, इनमें से कोई एक उपाय करें और कंटिन्यू उसे ही करें। ऐसा नहीं कि आज एक उपाय कल दूसरा उपाय, इससे आपकी स्किन खराब हो सकती है। इसीलिए कोई एक उपाय अपनाएं और उसी को कंटिन्यू करें, फिर आपको रिजल्ट ज़रूर दिखाई देगा और आप देखेंगे कि आपकी स्किन पहले से साफ, सॉफ्ट और गोरी हो चुकी होगी।
तो दोस्तों, मैं रोशनी गुप्ता आपसे विदा लेती हूँ, लेकिन हाँ, एक रिक्वेस्ट करती हूँ दोस्तों कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, जल्द से सब्सक्राइब कर दें। तो मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा।